Hello friends, welcome to my YouTube channel. मैं Yawan Dhakal. आज मैं आप लोगों को एक जेन्युइन सा गवर्नमेंट data entry work के बारे में बताऊंगा। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं डाटा एंट्री फॉर प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण, यानी कि data entry work है प्रधानमंत्री आवास योजना के लिए डाटा एंट्री का वर्क है, फुल्ली ऑनलाइन, यानी कि टोटली ये ऑनलाइन वर्क रहेगा। तो यहाँ पे आप किस तरीके से फॉर्म को फिलअप करेंगे, आप लोगों को किस तरह का डाटा को फिलअप करना होगा, ये सारी जानकारी मैं दिखाऊंगा आप लोगों को। आ, मैं आप लोगों को उस डाटा भी दिखाऊंगा किस तरह का डाटा को आपको एंट्री करना होगा। देखिए यहाँ पे थोड़ा सा अलग तरीके से आप यहाँ पे साइन अप हो सकते हैं, रजिस्टर करना होगा आप लोगों को, इसलिए एक एक स्टेप को ध्यान से देखिएगा, ध्यान से समझने की कोशिश कीजिएगा, क्योंकि ये जेन्युइन सा और गवर्नमेंट data entry work है, ये गवर्नमेंट की तरफ से निकला हुआ data entry work है। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को दिखाऊंगा कि आप लोग किस तरह का डाटा को एंट्री करेंगे, ये चीज़ सबसे पहले आप लोगों को देखना होगा। तो ध्यान से देखिएगा, इस तरह का डाटा आप लोगों को दिया जाएगा। ये जो आप देख रहे हैं मिनिस्ट्री स्टेट डिपार्टमेंट, ये आपको फिलअप करना होगा। फ़ोन नंबर आपको दिया जाएगा, वो फिलअप करेंगे, ईमेल आईडी करेंगे और एड्रेस, इसको आप इस तरीके से डाटा को एंट्री करेंगे, इसको फिलअप करेंगे। ये इस तरह का फॉर्म ही है, इसी तरह का आप लोगों को डाटा दिया जाएगा। देखिए इतना सारा डाटा आप लोगों को दिया जाएगा, जितना डाटा को आप फिलअप करेंगे उतना ज़्यादा पैसा आप यहाँ से अर्न करेंगे। ये आप लोगों को टोटली बैंक में पेमेंट कर दिया जाएगा। इसमें आपको इसमें पेज के हिसाब से आप लोगों को दिया जाएगा, ये कितना पेज आप डाटा को एंट्री करते हैं उसके हिसाब से आप लोगों को पेमेंट दिया जाएगा। देखिएगा इतना ज़्यादा है गवर्नमेंट के पास ऐसे डाटा, सभी डाटा को आप लोगों को फिलअप करने के लिए दिया जाएगा जो यहाँ पे सेलेक्ट होते हैं। तो आप लोगों को देखिए इस तरह का डाटा आप लोगों को दिया जाएगा। ये पूरी जानकारी जो भी दे दिया गया है, इसी चीज़ को आपको जैसा है उसी तरीके को आपको डाटा को एंट्री करना होगा। आप लोगों को कुछ पीडीएफ फाइल दिए जाएंगे, उन फाइल से आपको डाटा एंट्री करना होगा। तो देखिए इस तरीके से आप लोगों को डाटा दिया जाएगा, इन डाटा को आपको एंट्री करना होगा। ये समझ लीजिए। ऐसे ही करके और भी डाटा होंगे जो डाटा आप लोगों को दिए जाएंगे, मैं दिखाने वाला हूँ आप लोगों को और कौन-कौन सा डाटा को आप लोग फिलअप करेंगे, डाटा एंट्री का काम में आपको किस तरह का काम मिलेगा वो और देखिएगा आप लोग। तो इस टाइप का डाटा भी आप लोगों को दिया जाएगा। देखिए ये दूसरा तरह का डाटा है, ये डाटा भी आप लोगों को दिया जाएगा, इसको भी आपको एंट्री करना होगा। ये कुछ एक फॉर्म ही की तरह होगा, ये ऑलरेडी डाटा को फिलअप कर चुका है, इसी तरह का दिया जाएगा, आप लोगों को इस डाटा को एंट्री करना होगा। देखिएगा इस तरह का डाटा आप लोगों को मिलेगा, इन्हीं तरह तरह के डाटा को आप लोगों को फिलअप करना होगा। जो गवर्नमेंट के पास ऐसे बहुत से वर्क है, data entry work है, जो गवर्नमेंट में जो काम कर रहे हैं उन लोगों के पास टाइम नहीं है ये काम करने के लिए, इसीलिए ये लोग ऑनलाइन में जो जो करना चाहते हैं, जो इच्छुक है, जिनके पास एबिलिटी है, जो कर सकते हैं, उन लोगों को ये वर्क देना चाहते हैं ताकि थोड़ा गवर्नमेंट में जितने भी काम कर रहे हैं उन लोगों का बर्डन कम हो। इसीलिए ऐसे बहुत से डाटा है जो डाटा आप लोगों को कभी ख़त्म ही नहीं होगा, इतना डाटा है जिसको आपको एंट्री करना होगा। ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से निकला हुआ वैकेंसी है। तो ऐसे ही डाटा को आप लोग फिलअप करते हुए आगे बढ़ेंगे। और भी वर्क है आप लोगों को मैं दिखाने की कोशिश करूंगा आप लोगों को किस किस तरह का काम आप लोगों को मिलेगा।
तो और देखिएगा, ये भी डाटा है, ये जो डाटा आप लोगों को दिखाई दे रहा है ये पूरी डाटा को आप लोगों को एंट्री करना होगा। ये भी डाटा है, इसी तरह का वर्क भी आप लोगों को मिलेगा। ऐसे बहुत से वर्क आप लोगों को मिलेगा। ये भी data entry work में ही आएगा। ये आप लोगों को डाटा दिया जाएगा, इसको आपको जिस तरह से एंट्री करना होगा वो आप लोगों को बता दिया जाएगा। देखिए इस तरह का डाटा भी आप लोगों को मिलेगा। ये जो डाटा है इनको भी आपको इतना ज़्यादा मिलेगा, आप लोग डाटा एंट्री का काम इतना ज़्यादा मिलेगा आप लोगों को, आप लोग थक जाएंगे लेकिन ख़त्म नहीं होगा। गवर्नमेंट के पास इतना वर्क है। तो अभी के अभी जाके यहाँ पे आप लोग साइन अप कीजिए, रजिस्टर कीजिए, लॉग इन कीजिए और यहाँ पे अपना फॉर्म को फिलअप कर दीजिएगा। आपको कुछ आधार कार्ड, कुछ डिटेल्स मांगेगा, उन सभी डिटेल्स को आपको यहाँ पे डाल देना होगा। तो चलिए आइए मैं बताता हूँ कि आप किस तरीके से यहाँ पे फॉर्म को फिलअप करेंगे, कैसे लॉग इन करेंगे, किस तरीके से रजिस्टर करेंगे, ये थोड़ा आप लोगों को बता देता हूँ। आप लोग देखिएगा क्योंकि किस तरीके से आप यहाँ पे वर्क पा सकते हैं। तो ध्यान से यहाँ पर समझने की कोशिश कीजिएगा। आप डायरेक्ट इसके वेबसाइट से जाके भी आप वहाँ पे रजिस्टर कर सकते हैं, लेकिन आप लोगों को मैं इस वर्क के माध्यम से आप कैसे यहाँ पे रजिस्टर करेंगे ये चीज़ मैं आप लोगों को बताऊंगा। जैसे आप इस वेबसाइट में आएंगे और ये वर्क आप लोगों को जो दिखाई दे रहा है डाटा एंट्री फॉर प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण, इस पे हमको क्लिक कर देना होगा। देखिएगा, ध्यान से देखिएगा, यहाँ पे हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। यहाँ ओके का बटन दिखेगा, इस ओके पे हमको क्लिक कर देना होगा। जैसे हम ओके पे क्लिक करेंगे, देखिए एक एक स्टेप को ध्यान से समझने की कोशिश कीजिएगा। अगर आप ये वर्क पाना चाहते हैं तो ध्यान से इस वीडियो को देखिएगा। तो देखिए इसके बाद आप लोगों को ग्रामीण विकास मंत्रालय, भारत सरकार, प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण, ministry of rural development, government of India, प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण, इसी की तरफ से निकला हुआ वैकेंसी है। अब आपको नीचे आना है। देखिए M I S data entry आप लोगों को दिखाई दे रहा है। यहाँ पे आपको सिंपल लॉगिन पे क्लिक करना होगा। तो देखिए यहाँ पे क्या दिखाई दे दिखाई दे रहा है आप लोगों को, एग्जिस्टिंग सर्वर और न्यू सर्वर आप लोगों को दिखाई दे रहा है। तो आपको न्यू सर्वर पे क्लिक करना होगा। समझ लीजिएगा किस तरीके से आपको फॉर्म को फिलअप करना होगा। यहाँ पे आपको क्या सिस्टम है ये सारी जानकारी मैं आप लोगों को बताऊंगा, ध्यान से देखिएगा। तो उतना करने के बाद अब आप देखिए आपने वहाँ पे क्लिक कर दिए हैं। अब आपको यहाँ पे यूज़र लॉगिन का ऑप्शन दिखेगा। यहाँ पे देखिए इस तरीके से कैप्चा ये करके लॉगिन करना है, लेकिन आपने रजिस्टर ही नहीं किए तो आप लॉगिन कैसे करेंगे। तो इसके लिए आप लोगों को यहाँ पे चले आना है। फॉर एफ टी ओ लॉगिन दिखाई दे रहा है आप लोगों को, क्लिक हियर यहाँ पे क्लिक करेंगे। समझ लीजिएगा। देखिए अब इतना करने के बाद अब आप लोगों को फिर से यहाँ पे देखिए click here to see steps before doing DSC enrolment and signing. तो आपको क्या करना है, डीएससी में इनरोलमेंट और साइनिंग करने के लिए आप लोगों को वहां पे एक क्लिक here का बटन दिखेगा, उस पर क्लिक करना होगा। देखिए क्लिक here दिखाई दे रहा है आपको, यहाँ पे आप क्लिक करेंगे।
जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे, do you want to download D S C dot P D F, आप डाउनलोड करना चाहेंगे, 12.95 एम बी का है तो हमने ऑलरेडी डाउनलोड कर चुके हैं, लेकिन आप लोगों को डाउनलोड पे क्लिक कर देना होगा। ये समझ लीजिएगा, डाउनलोड पे क्लिक कर देना होगा। तो जैसे आप इस पीडीएफ को डाउनलोड करेंगे आपको इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। तो यहाँ पे आप लोगों को सबसे पहले इंटरनेट एक्सप्लोरर 11 होनी चाहिए, याद रखिएगा इंटरनेट एक्सप्लोरर 11 होनी चाहिए। तो आप लोगों को सबसे पहले आ, इसको यूज़ करना है, इंटरनेट एक्सप्लोरर ब्राउज़र को आपको यूज़ करना होगा। आप अगर डीएससी में इनरोलमेंट करना चाहते हैं, इस काम के लिए इनरोलमेंट साइन साइन इन करना चाहते हैं तो होनी चाहिए। उसके बाद operating system window 8, 10 and 11 होनी चाहिए, ये बात याद रखिएगा। उसके बाद आपको install latest version of Java setup, Java setup का लेटेस्ट वर्जन भी आप लोगों को यहाँ पे इंस्टॉल करना पड़ेगा। तो यहाँ पे देखिए डाउनलोड जावा, जावा को सबसे पहले आपको डाउनलोड करना पड़ेगा, इंस्टॉल करना पड़ेगा। तो यहाँ पे थोड़ी जानकारी दे दिया गया है। उसके बाद आप जैसे डाउनलोड जावा को डाउनलोड करने के बाद आपको कंट्रोल पैनल में जाके सिक्योरिटी टैब में जाना होगा। वहाँ पे जाने के बाद आपको हाई टू वेरी हाई दिखाई दिया गया है, इसमें वेरी हाई को आपको सेलेक्ट करना होगा। यहाँ पे देखिएगा, यहाँ पे आप लोगों को दिखा देते हैं कुछ। यहाँ पे देखिए किस तरीके से, देखिए यहाँ पे चले जाते हैं, देखिए थोड़ा जनरल अपडेट जावा सिक्योरिटी दिखाई दे रहा है आप लोगों को। यहाँ पे जाने के बाद वेरी हाई के बटन पे आपको क्लिक कर देना होगा। इतना करने के बाद फिर आप नीचे आएंगे। नीचे आने के बाद आपको control panel Java security edit list site, अगर आपको एडिट करना नहीं आ रहा है, सेटिंग करना नहीं आ रहा है, तो यहाँ पे आप लोगों को कुछ लिंक दिए गए हैं, इन लिंक पे क्लिक करके भी उनको सेटिंग्स आप कर सकते हैं। वरना अगर आप कर रहे हैं अच्छे तरीके से सेटिंग हो रहा है तो आपको कोई भी इस लिंक पे क्लिक करने की आवश्यकता नहीं है, यहाँ पे जाने की आवश्यकता नहीं है। यहाँ पे खाली आप लोगों को इन्फॉर्मेशन दिया गया है कि आप किस तरीके से इनको सेट कर सकते हैं, सेटिंग कर सकते हैं, कैसे साइन इन करेंगे, इनरोलमेंट करने की सिस्टम क्या क्या है, ये सब कुछ आप लोगों को यहाँ पे बताया गया है। बस यही वर्क है आप लोगों को। अब इतना करने के बाद आपको नीचे आना होगा। नीचे आने के बाद आप लोगों को देखिए download Java setup provide link, अगर आप जावा सेटअप करना चाहते हैं तो यहाँ से डाउनलोड भी कर सकते हैं। विंडो 10 एंड 11 के लिए यहाँ पे आप लोगों को लिंक दिया गया है, इससे भी आप कर सकते हैं। इसी तरीके से आप यहाँ पे फॉर्म को फिलअप करेंगे और एनरोलमेंट आप करेंगे। इस तरीके का वर्क आपको यहाँ पे करना होगा। यहाँ पे आप इंटरनेट एक्सप्लोरर का यूज करके ही आप यहाँ पे साइन इन कर सकते हैं। तो ये पूरी जानकारी आप लोगों को यहाँ पे दे दिया गया है। दे आप जाइए, अभी के अभी जाइए, इस पीडीएफ को डाउनलोड कीजिए। डाउनलोड करने के बाद यहाँ पे जितनी इन्फॉर्मेशन है उसी के हिसाब से आप यहाँ पे काम कीजिएगा, तो डेफिनेटली आपको ये गवर्नमेंट data entry work मिलेगा। तो अगर ये वीडियो आप लोगों को पसंद आए तो लाइक कर दीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। आज के लिए बस इतना ही। Thank you.